नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज ख़बर कार्यक्रम। क्या भारत में जनसंख्या विस्फोट सबसे बड़ी समस्या है? इस समय की सबसे बड़ी समस्या, और ख़ास तौर से उत्तर प्रदेश में, जहां के मुख्यमंत्री चुनाव से ठीक पहले छः सात महीने रह गए हैं विधानसभा चुनाव के लिए, एक मसौदा दस्तावेज लेकर आए हैं जनसंख्या नियंत्रण का। क्या इसके अलावा कोई और एजेंडा नहीं है चुनाव लड़ने का, चुनाव जीतने का? और क्या हम आपसे पूछना चाहते हैं कि जनसंख्या के आंकड़े उत्तर प्रदेश में क्या यह बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के वासी सिर्फ बच्चा पैदा करो अभियान में लगे हुए हैं? और इसका आभास योगी जी को विधानसभा चुनाव से ठीक पहले बस अभी इल्हाम हुआ है। क्या उत्तर प्रदेश के वासी इस बात से वाकिफ हैं या इस बात पर हमारे साथ खड़े हैं, योगी जी के साथ खड़े हैं कि विस्फोट, जनसंख्या विस्फोट ही इस समय सबसे बड़ा मुद्दा है? आखिर इसके पीछे एजेंडा क्या है? आइए बात करते हैं इसके पीछे के एजेंडे की। मुझे लगता है कि हम सब, जब मैं कहती हूँ हम सब, तो इसका मतलब है कि सारे लोग, इसमें भक्त, अंधभक्त सबको शामिल करके भी अगर देखा जाए तो मुझे लगता है इस समय किसी को भी रत्ती भर भी दुविधा नहीं होगी कि योगी जी ये जो मसौदा दस्तावेज लाए हैं जनसंख्या नियंत्रण का, इसके पीछे या इसके निशाने पर सिर्फ और सिर्फ मुसलमान हैं। उत्तर प्रदेश में हम बहुत ध्यान से देख भी रहे हैं कि पिछले कुछ समय से हिंदू मुसलमान ध्रुवीकरण के लिए सारे के सारे घोड़े दौड़ा दिए गए हैं, और वह भी तब जब सरकारी आंकड़ों के मुताबिक, आप ध्यान दीजिए क्योंकि इसको लेकर बहुत बड़े पैमाने पर भ्रम है, आपको स्क्रीन पर भी हम विस्तार में बताएंगे। यहाँ पर ध्यान देने की बात यह है कि जनगणना के ट्रेंड के मुताबिक जनसंख्या की जो वृद्धि दर है वह नियंत्रण में है, इसमें लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। National family health survey NFHS और जनगणना के आंकड़े बताते हैं कि हमारी भारत की जो टोटल फर्टिलिटी रेट, प्रजनन दर, TRF कहते हैं इसको, उसका जो प्रतिस्थापन दर है वह 2.1 तक पहुंच गया है, यानी वह सामान्य है। और ध्यान दीजिए कि उत्तर प्रदेश में, जिस पर इस समय बहुत बवाल मचा हुआ है, वहां पर पिछले 10 सालों में, एक दशक में, ये जो प्रजनन दर है, टोटल फर्टिलिटी रेट है, यह 2.7 से गिरकर 1.1 पर आई है।
अब सोचिए कि जब यह प्रजनन दर अपने आप गिर रही है, तब आखिर क्यों इस तरह का बिल, क्यों इस तरह का मसौदा लाया गया है? और सबसे जो बड़ी बात है जिस पर हमने तमाम लोगों से बातचीत की, तमाम संपादकीय भी आ रहे हैं, तमाम लोग इस पर चर्चा भी कर रहे हैं, ज़रूरी किस्म की चर्चा जो चल रही है देश भर में, कि क्या परिवार के बीच बच्चे हम कितने पैदा करें, कम बच्चे पैदा करने का इंसेंटिव, यानी आपके दो बच्चे हों, यह नीति बहुत पुरानी रही है। इस पर परिवार नियोजन की जो पूरी नीति रही है, इस पर बहुत सी बातें होती रही हैं। फिर आज उत्तर प्रदेश में ज़्यादा बच्चे को एक अपराध के तौर पर पेश करने की क्या ज़रूरत पड़ी? इसमें दंडित करने का जो प्रावधान है, आप इंसेंटिव करते हैं कि हाँ मैं दिल्ली में रहती हूँ, दिल्ली में सरकारी नियम के हिसाब से अगर आपकी एक बेटी है तो आपको कई तरह की सुविधाएँ मिलती हैं। लेकिन कोई सरकार यह कैसे कह सकती है कि अगर आपकी दो बेटियाँ हैं, चार बेटियाँ हैं, पांच बेटियाँ हैं, पांच बच्चे हैं, तो वह आपको तमाम सुविधाओं से महरूम कर देगी। क्योंकि हम सब जानते हैं कि जो खुशहाली है, जिस तरह से आर्थिक विकास होता है, उस विकास के साथ-साथ जो परिवार में समृद्धि आती है, वहाँ पर बच्चों की संख्या अपने आप कम होना शुरू हो जाती है। और यह कोई बड़ा साइंस, बड़ा विज्ञान नहीं है, यह बड़ी खोज नहीं है। ये सारे तथ्य भारत के संदर्भ में सामने लाए जा चुके हैं, इन पर बहुत चर्चा हो चुकी है। सबसे बड़ी वजह जो बताई जाती है कि गरीबों में बच्चे ज़्यादा होते हैं क्योंकि मरते ज़्यादा हैं, वहाँ पर जो मोर्टेलिटी रेट है वो बहुत ज़्यादा है। इसी तरह से जो खेतीहर समाज है, जो रूरल इंडिया है, और ख़ास तौर से वह जातियाँ जो खेती किसानी से लगी रहती हैं, उनमें बच्चे ज़्यादा होते हैं, क्योंकि यह माना जाता है कि कई हाथ चाहिए। लेकिन जैसे जैसे संपन्नता आती है, जैसे जैसे महिलाओं की शिक्षा में सुधार होता है, जैसे जैसे शिक्षा प्रणाली मजबूत होती है, रोजगार मजबूत होता है, वैसे वैसे समाज में जो प्रजनन दर है वह कम होती जाती है। यह सब जो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, यह सब सरकारी आंकड़े, सरकारी विश्लेषण के आधार पर हैं। फिर इस तरह का हौवा बनाना, इस तरह का खौफ बनाना और एक अपराध में एक दंडनात्मक कार्रवाई में तब्दील करना, जिसे इंडियन एक्सप्रेस बहुत मजबूती से कहता है फैमिली मिस प्लानिंग। आप देखिए कि उसका जो संपादकीय है वो खुलकर कहता है, Uttar Pradesh UP's new population policy and draft law conveys spectre of political bad faith, they must be reviewed. यानी जो राजनीतिक बैड फेथ, यानी कि आपने जो राजनीतिक बैड फेथ पैदा किया है, जो भ्रम पैदा किया है, जिस तरह का वैमनस्य पैदा किया है, क्योंकि यहाँ पर इस मसौदे में कम्युनिटीज़ की बात है, समुदायों की बात है, समुदायों के सर्वे की बात है, बहुत सी चीज़ें हैं। सवाल है, यह तमाम चीज़ें जिस तरह से लाई गई हैं, जिस तरह से पेश किया जा रहा है, उसमें गंभीर चिंता होनी लाजमी है और यह चिंता महिलाओं के संदर्भ में और ज़्यादा है, क्योंकि जब भी हम बच्चे की बात करते हैं, जब भी हम ये बात करते हैं कि बच्चों से अगर ज़्यादा बच्चे होंगे तो बहुत सी सुविधाओं से आप वंचित कर देंगे। सबसे बड़े पैमाने पर जो गरीब समाज है, जो पिछड़ी जातियाँ हैं, दलित जातियाँ हैं, मुस्लिम समाज है, विकास से पीछे ढकेले गया जो पूरा का पूरा भारत का तबका है, वह निशाने पर आता है। औरत निशाने पर आती है, औरत का राजनीतिक अधिकार निशाने पर आता है और शायद इस पर बात होनी बेहद ज़रूरी है। आइए चलते हैं उत्तर प्रदेश के सीतापुर में। वहाँ हमने बात की ऋचा से। ऋचा सिंह बहुत लंबे समय से ग्रास रूट लेवल पर सक्रिय हैं। वह संगठन किसान मजदूर संगठन से जुड़ी हुई हैं, एनएपीएम से जुड़ी हुई हैं और वह बताती हैं कि किस तरह से जो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज़ हैं, व्हाट्सएप पे जो मैसेज आ रहे हैं, वह बड़े पैमाने पर इस मसौदा दस्तावेज़ जो कानून लेकर आए हैं, इसके आधार पर जहर बो रहे हैं। बड़े पैमाने पर यह प्रचारित किया जा रहा है कि इससे ही मुसलमानों को नियंत्रित किया जाएगा। आइए देखते हैं ऋचा किस तरह का जो नज़ारा चल रहा है वो हमसे साझा करना चाहती हैं। नमस्कार और स्वागत आपका ऋचा जी दोबारा।
शुक्रिया।
सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि उत्तर प्रदेश में योगी सरकार अभी एक ड्राफ्ट लेकर आई है पॉपुलेशन जनसंख्या नियंत्रण के लिए। आप कैसे देखती हैं चुनाव की तैयारी पूरी जोर शोर से बीजेपी कर रही है, उसमें यह कानून इस तरह का मसौदा लाने का मतलब क्या है?
हाँ। अगर आप एक झटके में किसी से बात करेंगे तो एक अलग तरह का फीडबैक आपको मिलेगा अलग अलग लोगों से। एक ऐसा वर्ग हो होते ही है, हर जगह होता है कि एक जो बुद्धिजीवी तबका अपने आप को मानता है, वो कहेंगे कि हाँ बच्चे बहुत ज़्यादा पैदा होते हैं, इसको कंट्रोल करना चाहिए, हमारा विकास का मॉडल चरमरा जाएगा, ये है इसको हमको रोकने की कोशिश ही करनी चाहिए। लेकिन असली मकसद पर अगर हम आए, अगर हम थोड़ी देर बैठकर बात करने लगे तो वही इस बात को सामने ला देते हैं कि असल में एक अवधारणा है हमारे समाज में कि मुसलमानों को अधिक बच्चे पैदा होते हैं।
ये जो अवधारणा है, हालाँकि इसकी तहों में जाएँगे तो हमें और आपको बहुत अलग स्थितियाँ दिखेंगी, लेकिन ये अवधा, स्थापित अवधारणा है लोगों के दिमाग में। और वही जो मैं जिस बात से शुरू की थी कि इतने बुरे हालात हैं, लोगों में एक माहौल बना हुआ है और सारे वजहों से, किसान आंदोलन से, खेती की, किसान आंदोलन में नहीं चर्चा, लेकिन हम जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के खेतों में आज भी किसान रात दिन रहना पड़ता है, नहीं तो जानवर खेत खत्म कर देते हैं। तो ऐसे हालात में इनके सामने और कोई रास्ता है ही नहीं। ये एक काम करेंगे, लोग हिंदू मुसलमान के नाम पर इस तरह से चीजें लाएँगे और पूरा पोलराइजेशन करेंगे, इस तरह के व्हाट्सएप आएँगे कि ठीक है, इन मुसलमानों को तो सबक सिखाना ही है। तो एक तरह से ये जहर फैलाने का काम, मतलब ये उनके एजेंडा का मामला है, वो इसको लाना ही चाहते थे। आज उनकी भरपूर सरकार है, वो ला रहे एक एक करके, चाहे कश्मीर को देख ले, चाहे यहाँ आकर देखे, तो ला ही रहे हैं। इस सरकार की आदत है, वो वो जहर फैलाएगी ही। वो जहर, उनको पता है कि वो जहर फैलाए बिना वो चुनाव जीत नहीं सकते और उनकी आदत भी है, उनके एजेंडा में है ये जहर फैलाना और वो जहर फैलाने का काम कर रहे हैं। और ये जनसंख्या नीति भी उसी दिशा में उनका एक कदम है।
इससे आपको लगता है कि ध्रुवीकरण होगा या हो रहा है?
जबरदस्त आ, उनकी कोशिश होगी। वो देखिए, सिर्फ इससे वो एक अकेले से वो उनको पता है कि ध्रुवीकरण नहीं होगा, सिर्फ एक अकेला नहीं होगा, कई ऐसे मामले वो आने वाले समय में उठाने वाले हैं। वो ये जनसंख्या का जो लाए हैं ये भी एक मामला है। अयोध्या को देखिएगा किस तरह से स्थापित करने वाले हैं, वो कुछ और ढूंढ लाएँगे।
यह आलम सिर्फ़ उत्तर प्रदेश ही में नहीं, देश के तमाम हिस्सों में है। इस बहाने एक दूसरे ढंग का मॉडल पेश किया जा रहा है, यानी जनसंख्या के आधार पर हिंदू मुसलमान करना, सांप्रदायिक विभेद पैदा करना, डराना, धमकाना और भय का माहौल पैदा करना। और यह उत्तर प्रदेश के लिए बहुत नया नहीं है। वह भी तब यहाँ ध्यान देने की बात यह है कि यह उस उत्तर प्रदेश में हो रहा है जिस उत्तर प्रदेश ने कोरोना से हम अभी अभी उभरे हैं। कोरोना महामारी का जो दूसरा चरण आया, उसने कितने बड़े पैमाने पे तबाही मचाई। हर एक गाँव से लोग मारे गए, हर एक शहर में तबाही हुई, ऑक्सीजन के लिए लोग त्राही त्राही कर रहे थे।
तीसरी लहर आने की भी आशंका बहुत प्रबल है। लेकिन देखिए कि जो हमारी सरकारें हैं, जो हमारे मुख्यमंत्री हैं, जो हमारे मंत्री हैं, जो हमारे सांसद हैं, वे सारे के सारे लोग कोरोना पे बात करने को तैयार नहीं, महामारी पर बात करने को तैयार नहीं। इसकी जो वैक्सीन है उसकी भीषण कमी है, किलोमीटर लंबी लाइन लगी हुई है तमाम सेंटर्स पे, वैक्सीन खत्म हो गई है। लेकिन बातचीत का मुद्दा, चिंता का मुद्दा पॉलिटिकल क्लास के लिए, सत्ता में बैठे लोगों के लिए यह सब नहीं है। वे चाहते हैं ध्रुवीकरण, क्योंकि उनको लगता है कि सिर्फ इसी आधार पर न सिर्फ उन्हें वोट मिल गए मिलेगा, बल्कि जनता यह भी भूल जाएगी कि इतने बड़े पैमाने पर जो लाशें बही थी गंगा मैया में, वह भी भेंट चढ़ जाएगा हिंदू मुसलमान के नाम पर। यह सारी की सारी जो कोशिश हो रही है, इस पर हमने बात की बनारस में सामाजिक कार्यकर्ता, गांधीवादी विचारक जागृति राही से। जागृति कदम कदम पर संघर्ष कर रही हैं नाइंसाफी के खिलाफ। वह प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में सक्रिय हैं। पिछले दिनों बिल्कुल दूसरे ढंग का खौफ तमाम एक्टिविस्ट के ऊपर बर्पा किया गया था, जिसमें एक जागृति भी हैं। और जागृति बहुत बेबाकी से हमें बताती हैं कि इस बहाने योगी और आरएसएस ने कोशिश की है मध्यम वर्ग के उस हिस्से को अपने साथ लेने की जो अंदर से यह मानता है कि जनसंख्या ज़्यादा है, गरीब बहुत ज़्यादा हैं, गरीबों के ज़्यादा होने की वजह से उन्हें जो फ़ायदा मिलना चाहिए वह गरीबों की सब्सिडी में चला जाता है।
आपसे हम संक्षेप में जानना चाहेंगे कि ये जो अभी Yogi Adityanath लेकर आए हैं पॉपुलेशन कंट्रोल का पूरा का पूरा फॉर्मूला और इस पर काफी बहस है, कैसे आप देखती हो? और सबसे पहले अगर आपके पास जो आम जनता का फीडबैक है, नौजवानों का फीडबैक है, कैसे लोग देख रहे हैं इसको?
बना, मतलब यूपी में अगर कहूँ इसको तो जनसंख्या नीति एक बहाना है। ये हिंदू मुसलमान का नफरत का माहौल फिर से फैलाना है और उसके लिए वो और भी बहुत सारा कर रहे हैं। बनारस में विश्वनाथ धाम कॉरिडोर योजना के बहाने ज्ञानवापी का मुकदमा खोल दिया है। उसके अलावा लव जिहाद का मामला अभी कुछ दिन पहले, धर्मांतरण का मुद्दा और फिर उसके बाद जनसंख्या नीति। तो इसको एक कॉन्सिक्वेंस में देखें, एक क्रम से देखते हैं तो साफ समझ में आता है कि मुद्दा क्या है। आजकल के पढ़े लिखे नौजवान जो है या इवन जो मध्यम वर्ग है, एक बहुत बड़ा मध्यम वर्ग है जो ये मानता है कि जो बहुत सारी पॉपुलेशन, खासकर गरीब पॉपुलेशन है, वो बोझ है, वो काम नहीं करती है, उसका जो, उसका कोई योगदान नहीं है और उसके लिए हमें तमाम ये सब्सिडी और योजनाएँ इस तरह, तरह की चीजें करनी पड़ती हैं, मुफ्त की सारी चीजें वही खाते हैं। ये जो एक माहौल बनाया गया है, दिमागों में समझाया गया है, जो कि बिल्कुल उल्टा है और बिल्कुल गलत है।
तो उस चीज़ के आधार पे लोग मान लेते हैं कि हाँ भाई, पर्यावरण के सवाल हैं, उनको लेकर के कि धरती पे बहुत ज़्यादा इंसान हो गए हैं, बोझ बहुत है तो जनसंख्या नियंत्रण होना चाहिए। और लोग क्यों इतने बच्चे पैदा करते हैं अगर उनको पाल नहीं सकते हैं? बच्चों के राइट वाले भी ये कहते हैं कि बच्चों को अगर सही शिक्षा नहीं मिला, स्वास्थ्य नहीं मिला तो इतने बच्चे क्यों पैदा होने चाहिए? औरतों के स्वास्थ्य को लेके भी सवाल उठता है। तो ये बहुत गहराई से जुड़ा हुआ है कहीं ना कहीं तमाम सेगमेंट से समाज के जो ये मानते हैं कि हाँ जनसंख्या पे नियंत्रण होना चाहिए। पर क्या नियंत्रण ऐसे होना चाहिए कि ये मान्यता बना दी जाए लोगों में कि जनसंख्या का सवाल मतलब अल्पसंख्यक जनता यानी मुसलमान, यूपी में कम से कम यही बात है कि जनसंख्या कौन बढ़ा रहा है? सबसे ज़्यादा मुसलमान बढ़ा रहा है। जनसंख्या पे बोझ धर मतलब भारत में सबसे ज़्यादा कौन बन रहा है? मुसलमान बन रहा है। देश का दुश्मन कौन सबसे ज़्यादा हो रहा है? तो मुसलमान हो रहा है। खतरा सुरक्षा के लिए किससे हो रहा है? तो मुसलमान हो रहा है। अभी देखिए, अचानक से पता चलेगा कि कहीं एकदम घुसपैठ हो गई और कुकर वाला बम भी मिल जाएगा, कहीं एक चिट्ठी भी मिल जाएगी, दो चार दस गिरफ्तारियाँ हो जाएँगी, धर पकड़ शुरू हो जाएगी, ये सब माहौल है। और छह महीने जो है यूपी में और ज़्यादा ते, ते, तेज तरीके से यही सब होने वाला है। वो उनके पास एक यही है।
जी।
यह जो मसौदा है, यह महिला विरोधी, गरीब विरोधी तो है ही। यह जिस तरह का माहौल बनाने की कोशिश है पूरे देश भर में इस आधार पर, क्योंकि हम जानते हैं इससे पहले असम में भी यही काम हुआ। अभी जो संसद का सत्र 19 जुलाई से शुरू हो रहा है, वहाँ भी इसको लेकर चर्चा होगी। प्राइवेट मेंबर बिल सत्ता के कुछ लोग लेकर आ रहे हैं। यानी मकसद बहुत साफ है कि जनसंख्या को आधार बनाकर, जनसंख्या के नाम पर ध्रुवीकरण का बड़ा खेल खेला जाए। और ऐसा लगता है कि यह एक कार्ड है जो उत्तर प्रदेश में आजमाया जाएगा, क्योंकि हमने देखा कि इसी के आधार पर आसाम में, असम में जो अभी चल रहा है, जिस तरह से वहाँ शाकाहार को प्रमोट किया जा रहा है, जिस तरह से हमने लक्षद्वीप में देखा, लक्षद्वीप में जो एक छोटा सा केंद्र शासित राज्य है, वहाँ पर सरकारी खाने से वहाँ पे जो मिड डे मील मिलता है, जो स्कीम्स चलती हैं, उन सबसे उन सबको शाकाहार आधारित बना दिया गया है, यानी उसमें बाकी मांसाहार या अंडा कुछ नहीं मिलेगा। और इसी बीच Yogi Adityanath पूरी जोर से अपना कमिटमेंट किसी और प्रति नहीं दिखाते, वह जताते हैं कि कांवड़ यात्रा होनी चाहिए, उसमें हम सुरक्षा मुहैया कराएँगे। हम Yogi Adityanath से पूछना चाहते हैं, योगी जी, जब उत्तर प्रदेश में नागरिक ऑक्सीजन से मर रहे थे, ऑक्सीजन की कमी से मर रहे थे, अस्पताल में इलाज से मर रहे थे, जब हमारे अपनों की लाशें गंगा मैया में प्रवाहित हो रही थीं, आज भी गंगा तट पे और बाकी तट पर हजारों की तादाद में लाशें दफनाई हुई हैं, उस समय आपने यह तत्परता क्यों नहीं दिखाई? उस समय आपने यह कमिटमेंट क्यों नहीं दिखाया कि आप इन लोगों की सुरक्षा करेंगे? आज चुनाव की तैयारी में ये जो खतरनाक कार्ड खेले जा रहे हैं, यह न तो उत्तर प्रदेश के लिए अच्छे हैं, न देश के लिए। शुक्रिया।